गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Nisha Ki Pathshala में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम गुंजन थ्री का Lesson9 शून्य, जो कि एक कविता है, पढ़ेंगे। शून्य मतलब ज़ीरो। इस कविता के कवि रमेश कौशिक जी हैं। बच्चों, यह तो आपको पता ही है कि शून्य का अपना कोई महत्व नहीं है, अकेले उसकी कोई वैल्यू नहीं होती। लेकिन जब ज़ीरो किसी नंबर के आगे लग जाता है तो उस नंबर की वैल्यू बढ़ जाती है। तो शून्य के माध्यम से कवि हमें यह समझा रहे हैं कि हमारे आसपास कई ऐसे लोग हैं जिन्हें हम कुछ नहीं समझते, उनकी वैल्यू नहीं करते, पर उन्हें हम अपने साथ मिलाएं तो हमारी ताकत बढ़ जाएगी। मिलकर काम करने से शक्ति बढ़ जाती है। तो आइए कविता पढ़ते हैं। पहले मैं सोचा करता था नहीं शून्य का कुछ भी मतलब, लेकिन इसमें कितनी ताकत इसको जान गया हूँ मैं अब। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि कहते हैं कि पहले मैं सोचता था कि शून्य का कोई महत्व नहीं है, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। कवि जब छोटे थे तो शायद ऐसा सोचते होंगे। लेकिन इसमें कितनी ताकत इसको जान गया हूँ मैं अब। कवि कहते हैं कि लेकिन अब मैं शून्य की ताकत के बारे में जान गया हूँ। मुझे पता चल गया है कि शून्य भी बहुत ताकतवर है, क्योंकि यह एक ऐसा अंक है जो किसी भी अंक के बाद आकर उसकी ताकत को बढ़ा देता है। अब आगे पढ़ते हैं। अगर एक के साथ शून्य हो तो पूरे दस बन जाएंगे, दस के साथ लगाओगे यदि तो पूरे सौ कहलाएंगे। अगर एक नंबर के आगे एक शून्य लगा दो तो दस नंबर बन जाएगा। तो शून्य जिसका अपना कोई महत्व नहीं है, पर एक के आगे लगाने पर दोनों का महत्व बढ़ गया। इसी तरह यह शून्य दस के साथ लगकर उसे सौ बना देता है। तो शून्य ने एक के साथ मिलकर उसकी शक्ति को कितना बढ़ा दिया। सौ के संग भी एक शून्य हो तो हजार यह बन जाते हैं। एक शून्य यदि और यहाँ हो दस हजार फिर कहलाते हैं।
इन पंक्तियों में कवि कहते हैं कि सौ के आगे एक शून्य लगाने से वह हजार बन जाते हैं और हजार के आगे एक और शून्य लगाने से दस हजार बन जाते हैं। अर्थात शून्य में इतनी ताकत है कि उसके साथ लगने पर सौ से हजार और एक हजार से दस हजार बन जाते हैं। तो ये मामूली सा शून्य कितने बड़े बड़े नंबर बना देता है। अब आगे पढ़ते हैं। कुछ भी नहीं समझते जिनको, साथ बिठा उनको देखोगे तो दस गुनी शक्ति अपने में निश्चय बढ़ी हुई पाओगे। अंत में कवि कहते हैं कि हमें हर छोटी से छोटी वस्तु का महत्व समझना चाहिए। समाज का एक वर्ग जो गरीब है, पढ़ा लिखा नहीं है, शून्य की तरह है, उनको अपने साथ मिलाकर देखो, उनको भी प्यार और सम्मान दो, तो आप देखोगे कि आपकी ताकत कितनी ज़्यादा बढ़ गई है। आप पहले से ज़्यादा शक्तिशाली हो गए हो। तो कवि के कहने का मतलब है कि हमें समानता, इक्वालिटी का भाव रखना चाहिए, सबको साथ लेकर आगे बढ़ना चाहिए। तो यह थी बहुत ही सरल शब्दों में लिखी कविता शून्य। उम्मीद है आपको समझ में आ गई होगी। बच्चों, अब जल्दी से इस कविता को याद भी कर लीजिए, फिर अपनी क्लास में सुनाइएगा। आइए अब हम इसके क्वेश्चन आंसर्स करते हैं। मौखिक का प्रश्न का है, शून्य क्यों महत्वपूर्ण है? उत्तर लिखेंगे, शून्य इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि यह ऐसा अंक है जो दूसरे अंकों के बाद आकर उनकी ताकत को बढ़ा देता है। प्रश्न खा है, एक के आगे एक शून्य लगाने पर कितना बन जाता है? उत्तर है, एक के आगे एक शून्य लगाने पर दस बन जाता है। प्रश्न गा है, एक हजार कब बनता है? उत्तर है, सौ के आगे एक शून्य लगाने से एक हजार बनता है। अब लिखित प्रश्न करते हैं। प्रश्न का है, कवि किसकी ताकत को जान गया है? उत्तर लिखेंगे, कवि शून्य की ताकत को जान गए हैं। नेक्स्ट है, कवि किन्हें साथ बैठाने के लिए कह रहा है? उत्तर है, कवि गरीब, कमज़ोर, जिन्हें हम कुछ नहीं समझते हैं, उन्हें साथ बैठाने के लिए कह रहे हैं। प्रश्न ग है, इस कविता से क्या संदेश मिलता है?
उत्तर है, इस कविता से हमें यह संदेश मिलता है कि छोटी वस्तुएं भी महत्वपूर्ण होती हैं। हमें कभी भी किसी को कम नहीं समझना चाहिए। दूसरों के साथ मिलकर चलने से हम और भी ताकतवर हो जाएंगे। उम्मीद है प्रश्न उत्तर भी आपको समझ में आ गए होंगे। आप सब खुश रहिए, हमेशा हंसते मुस्कुराते रहिए। अब हम एक नए वीडियो के साथ जल्दी ही मिलते हैं। Till then bye and thank you.